Prevalence and comorbidity of ODD. So when we talked about the prevalence and comorbidity of ODD, तो इसका मतलब क्या है? इसका बेसिकली मतलब ये है कि ODD कितना ज़्यादा प्रिवेल करता है और उसके साथ कौन से ऐसे डिसऑर्डर हैं जो को अकर कर सकते हैं। अब प्रेवलेंस अगर हम बात करें पाकिस्तान के रेफरेंस में तो I can say कि हमारे पास कोई अपडेटेड डाटा नहीं है कि जिसकी बेसिस पे मैं आपको ये बता सकूं कि पाकिस्तान में ODD की प्रेवलेंस जो है वो कितनी है। आ, लेकिन आ, अगर हम एक जर्नल मतलब वेक एक मैं आइडिया आपको दूं तो उसमें मैं आपको ये बता सकती हूँ कि जो हॉस्पिटल सेटिंग्स हैं उसमें ODD की कंप्लेंट्स जो हैं वो आती हैं और पेशेंट जो हैं वो रिपोर्ट होते हैं। आ, लेकिन वो कितने परसेंटेज के ऊपर हैं, unfortunately we don't have any statistics available in reference to Pakistan on that. इसी तरह जो कोमॉर्बिडिटी है उसका मतलब ये होता है कि जैसे एक डिसऑर्डर है ऑपोजिशनल डेफिएंट डिसऑर्डर, तो उसके साथ कौन से ऐसे डिसऑर्डर्स हैं जो एग्जिबिट कर सकते हैं, जैसे क्या उसके साथ अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर हो सकता है, या उसके साथ कंडक्ट डिसऑर्डर हो सकता है, या उसके साथ सब्सटेंस यूज़ या अब्यूज़ डिसऑर्डर हो सकता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इनको हम कहते हैं कोमॉर्बिड, के अगर एक बच्चे के अंदर ODD है तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि कौन से डिसऑर्डर्स उसके अंदर और हैं जो उसके साथ उसी टाइम पे या इन फ्यूचर डेवलप हो सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हिस्ट्री टेकिंग के दौरान। तो अगर हम in reference to DSM-5 बात करें तो DSM-5 जो है वो प्रेवलेंस रेट जो है वो ODD का एक्सप्लेन करता है 1 to 11% with an average prevalence of estimated 3.1%। इसका मतलब ये है कि 1% मिनिमम प्रेवलेंस रिपोर्ट की गई है, 11% हाईएस्ट रिपोर्ट की गई है, और जो उसका एस्टिमेटेड एवरेज है दैट इज़ 3.3%, यानी 100 में से शायद 3 या 4 बच्चों को जो है वो ODD का प्रॉब्लम रिपोर्ट होता है। इसी तरह अगर हम इसकी प्रेवलेंस जेंडर में देखें तो जेंडर के अंदर इन रेफरेंस टू मेल जो है दैट इज़ 1.4, तो ये स्लाइटली हायर है देन फीमेल जिनके अंदर 1 है, तो 0.4 का जो है वो डिफरेंस है। इस रेफरेंस में ये कहा जाता है कि जो बॉयज़ होते हैं उनके अंदर छोटी एज से जो है वो ODD का प्रॉब्लम जो है वो रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है, लेकिन एडोलसेंस एज के अंदर जब डाटा को देखा गया है तो उसमें ऑलमोस्ट जो गर्ल्स हैं और जो बॉयज़ हैं उनके अंदर ऑलमोस्ट जो है एक जैसा ही रेशो जो है वो ODD का, ऑपोजिशनल डेफिएंट डिसऑर्डर का भी देखने में मिला है। तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो स्टैटिक है कि जी अगर छोटी उम्र में एक बच्चे को हुआ है और लड़कियों को उस उम्र में नहीं हो रहा तो ये कोई ऐसी चीज़ है कि ये जी डिसऑर्डर सिर्फ बॉयज़ में पाया जाता है, ऐसा नहीं है। सिर्फ जो रेशो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, बट ये डिसऑर्डर बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के अंदर मौजूद होता है। इसी तरह जब हम बात करते हैं कोमोर्बिडिटी की, तो DSM-5 इसके बारे में एक्सप्लेन ये करता है कि ADHD, attention deficit hyper activity disorder, जिन बच्चों को ODD होता है, ऑलमोस्ट 14 टू 40% जो बच्चे हैं उनके साथ ADHD का प्रॉब्लम होता है। इसी तरह जिन बच्चों को ODD चाइल्डहुड में हुआ होता है उनको कंडक्ट डिसऑर्डर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं एडोलसेंस एज में या एडल्टहुड में। तो इस चीज़ को देखना जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है कि जिस बच्चे को ODD है क्या उसके अंदर सिर्फ ODD के फीचर्स ही आ रहे हैं या कहीं कंडक्ट डिसऑर्डर के फीचर्स भी जो हैं वो पूरे हो रहे हैं। अगर उसके अंदर कंडक्ट डिसऑर्डर के फीचर्स पूरे हो रहे होंगे तो फिर हम उसे conduct disorder childhood onset type जो है वो डायग्नोज करेंगे, but you need to be very much careful. इसी तरह अगर एक बच्चा आपके पास एडल्टहुड में आया है तो you need to be see this thing कि क्या उसको बचपन में ODD का प्रॉब्लम तो नहीं था। अगर था तो डेफिनेटली इट्स मीन कि चूँकि ODD और इसी तरह कंडक्ट डिसऑर्डर और एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर जो है, हम कहते हैं कि ये एक कॉन्टीन्यूम पे ऊपर चलते हैं। अगर तो बच्चा ODD उसको बचपन में हुआ और ये ट्रीट हो गया तो मोस्ट लाइकली ये चीज़ें आगे नहीं जाएंगी, लेकिन अगर ODD है तो इट मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि 42% जो है इसकी को अकरेंस रिपोर्ट हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि चांसेस ऑफ कंडक्ट डिसऑर्डर ये हायर हो सकता है इन बच्चों के अंदर। एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर आमतौर पर जिन बच्चों को कंडक्ट डिसऑर्डर डायग्नोज होता है उनके अंदर anti social personality disorder after adulthood diagnose होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, यानी कोमोर्बिडिटी उसकी हाई होती है। इसी तरह जब आप बात करते हैं anxiety and major depressive disorder की, तो ये देखने में आया है कि जो बच्चे ODD यानी जिनको ऑपोजिशनल डेफिएंट डिसऑर्डर होता है उनको एंजाइटी या मेजर डिप्रेशन का जो डिसऑर्डर है वो भी साथ में हो सकता है। इसीलिए जिस वक्त हम सिम्टम्स की बात करते हैं तो हम ये बात करते हैं कि ODD के अंदर जो एंगर का मैनिफेस्टेशन है, जो इरिटेबिलिटी है, उसको डिफ्रेंशिएट करना है कि कहीं वो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर का तो फीचर नहीं है, लेकिन समटाइम ये होता है कि बच्चों के अंदर ODD भी होता है और उसके साथ साथ उनको मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर भी हो सकता है या एंजाइटी डिसऑर्डर भी हो सकता है। लेकिन इसकी अगर कोमोर्बिडिटी आप देखें तो वो 14 टू 9 9% है, which is quite lower than ADHD and conduct disorder. इसी तरह।
जिन बच्चों के अंदर बिहेवियरल प्रॉब्लम्स होते हैं, यानी ओडीडी का प्रॉब्लम होता है, उनके अंदर chances of substance use disorder जो है वो हायर हो जाएगा एडल्टहुड में। और ये भी हो सकता है कि छोटी उम्र में भी सम टाइम बच्चे जो हैं वो सब्सटेंस डिफरेंट किस्म के उनको यूज़ करने की आदत पड़ जाती है। जैसा आपने अक्सर सुना होगा कि स्मथ बॉन्ड का जो वो स्मेल है उससे भी सम टाइम जो बच्चे हैं उनको उसके भी एडिक्शन सी हो जाती है, तो हायर रिस्क हो जाता है ऐसे बच्चों के अंदर सब्सटेंस यूज़ डिसऑर्डर का भी। Thank you.